नवस्कार भारत एक्सप्रेस यूपी पर आपका स्वागत है मैं हूँ हर्शंकर कुमार बल्या को बागी बल्या कहा जाता है क्योंकि इसके तेवर में बगावत है बल्या वो है जहां आजादी से 5 साल पहले ही तिरंगा फैहरा दिया गया था बात आजादी के बाद की राजनीती की करे तो तब भी इसके तेवर बागी रहे स्वतंतरता के बाद जब 1952 में पहली बार लोगसभा चुना हुआ था तब कॉंग्रेस पार्टी ने यहां के लोगों की मर्जी के खिलाप मदन मोहन वालविये के बेटे गोबिन मालविये को टीकट थमा दिया यह बात यहां के लोगों को नागवार गुच्री बलिया ने फिर अपना बागी तेवर दिखाया और कॉंग्रेस की लहर में नर्दलिये मुरली मनोहर को जीत दिला दी और उन्हें दिल्ली भेज दिया 1957 में कॉंग्रेस ने यहां अपनी खोई साख फिर वापस पाली कॉंग्रेस ने यहां राधा मोहन सिंग को मैदान में उतारा और जीत दर्ज की बलिया में कॉंग्रेस पार्टी का जल्बा 1971 तक कायम रहा नेता जरूर बदलते रहे कभी कॉंग्रेस को हराने वाले मुर्ली बाबू कॉंग्रेस की टिकट पर फिर 1962 में सांसद बने 1967 और 1971 में चंदरी का लाल ने यहां से जीत दर्ज की जब कॉंग्रेस के खलाप जैप्रकाश नारायन ने देश व्यापी आंदोलन छेड़ा तो बागी बलिया के फकर चंद्शेखर सिंग को यहां की जनता ने चुना चंद्शेखर सिंग बलिया से लगातार चुनाव जीतते रहे 1984 को छोड़कर इंद्रा गांधी के हत्या के बाद 1984 में हुआ चुनाव अब बाद है तब कॉंग्रेस पार्टी के जगरना चौधरी ने जीत दर्ज की थी 2019 के चुनाव में बलिया में सबसे पहले भगवा पर्चम लहराने वाले भरस सिंग को भारती जनता पार्टी ने टिकट नहीं दिया बीजेपी ने यहां विरेंद्र सिंग मस्त को मैदान में उतारा वही समाजवादी पार्टी ने भी अपना परत्याशी बदला था 2007 में स्पी की टिकट पर चुनाव लड़ रहे पुर्व पीम और समाजवादी नेता चंशेखर सिंग के बेटे नीरा शेखर की टिकट काट कर अखिलिश ने सनातन पांडे को साइकिल सिंबल थमाया सनातन पांडे ने बीजेपी परत्याशी को कड़ी टक कर दी लेकिन वो जीत दर्ज नहीं कर पाए बीजेपी के विरेंदर सिंग को 2019 में 4,79,114 वोट मिले जबकि सनातन पांडे को 4,53,595 वोट मिले थे 2019 का चुनाव जहां एक तरफा नहीं था 2014 में बीजेपी के भरत सिंग ने यहां करीब 1,40,000 वोटों से जीत दर्ज की थी वहीं 2019 में जीत का अंतर महज 1,55,099 वोट ही रहा बलिया के सांसद और फिर देश के प्रधान मंत्री बने चंशेखर के निधन के बाद यहां लोगों ने उनके बेटे नीरज शेखर को उनकी विरासत सौपी बलिया सीर से चंशेखर और उनके परिवार ने 10 बार जीत दर्ज की है नीरज शेखर ने सपा की टिकट पर बलिया से 3 बार चुनाव लड़ा, 2 बार जीत दर्ज की उन्होंने यहां 2007 उपचुनाव और 2009 के उपचुनाव में जीत दर्ज की 2014 के मोदी लहर में बीजेपी ने भी यहां अपना खाता खोला तब भगवा पार्टी के भरस सिंग ने नीरज शेखर को शिकाज दी इसके बाद 2019 में बीजेपी के विरेंदर सिंग मस्त ने यहां जीत दर्ज की 2019 में नीरज को सपा ने टिकट नहीं दिया तो नीरज शेखर बीजेपी में शामिल हो गए नीरज शेखर अभी बीजेपी से राजिसभा सांसद है बहन मायवती की पार्टी ने यहां अब तक खाता नहीं खोला है जबकि दिवंगत समाजबादी नेता चंशेखर सिंग ने पहली बार RLD की टिकट पर ही यहां से जीत दर्ज की थी बीजेपी बलिया में हैट्रिक लगाने की कोशिश में है और समाजबादी पार्टी अपनी खोई जमीन पाने की जुगत में इसके बाद यहां जातिय समिकरन महत्वपूर्ण हो जाता है बलिया में कुल 23,058,606 मदाता है इसमें पुरुशों की संख्या 12,93,860 है जबकि महिला मदाताओं की संख्या 10,64,676 है बलिया जिले की 90 परतिशत से ज्यादा आबादी गाओं में रहती है बात जातिकत वोट की करें तो यहां सबसे ज्यादा करीब 3,00,00, ब्राम्हन वोटर है इसके बाद यादब और राजपूत वोटरों की संख्या करीब धाई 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 लाख है मुसलिम वोटर की आबा बलिया के लोग शुरू से ही फक्कर सुभाब वाले जन प्रतिनीधी को चुनते रहे हैं चंद्शेकर सिंग यहां से आठ बार सांसद वने फिर उनके बेटे भी दो बार लेकिन अब यहां की राजनीती ने करवट बदली है अब यहां जाती के साथ साथ धार्मिक आधार पर भी वोटो की गोलबंदी हो रही है इस वीडियो में फिलहाल इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए भारत एक्सप्रेस यूपी नमस्कार